सब्सक्राइब कीजिए टीचर एजुकेशन चैनल को और साथी दबाईए बेल आइकन को एजुकेशन संबंदी वीडियो सबसे पहले पाने के लिए नमस्कार दोस्तो हमारे यूटुब चैनल टीचर एजुकेशन में आप सबी का बहुत बहुत स्वागत है और दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को ये बताने वाला हूँ कि आपके जो स्वैम एप्स ओपेन नहीं हो रहे थे वो अब ओपेन हो जाएंगे और कैसे होंगे चले मैं आपको बताता हूँ इस वीडियो में दोस्तो पिछले कई दिनों से लगभग चार से पांच दिनों से हमारे बहुत सारे सिक्षक साती हमसे कॉमेंट करके पूछ रहे थे कि सर हमारा स्वैम एप्स ओपेन नहीं हो रहा है उसमें बहुत सारे कॉर्स तो आपको दिखाई दे रहे थे जो आपने इन्रॉल किया है लेकिन वो कॉर्स ओपेन नहीं हो रहे थे इस वज़ए से बहुत सारे लोग अपने स्वैम एमसी की टेस्ट जो भी करिन चल रहा था वो भी नहीं दे पा रहे थे तो दोस्तों आज मैं उन लोगों के लिए बता देना चाहता हूँ कि अब आपका जो है वो Swam Apps उपन होगा अगर उस उपन नहीं होता तो सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है कि ये Swam Apps जो है उसको Google Play Store से सबसे पहले अपडेट कर लें अगर आपका Swam Apps उपन दिखाई दे रहा है वो आपको उपन दिखाई देगा अगर आपका अपडेट नहीं है तो इस उपन की जगा पे आपको अपडेट लिखावा नजर आएगा तो सबसे पहला काम यही करना है उसे ओपन कर लेना है जब हम दोस्तो Swam ओपन कर लेते हैं तो यहाँ पे आप notification आइकन पर आते हैं दोस्तो पिछले कई दिनों से इसके server पे वो काम चल रहा था बहुत सारे इसमें गड़बडियां थी वो इसको सुधारा जा रहा था उसे fix किया जा रहा था server down होने के वज़े से यह apps किसी का भी नहीं खुल रहा था लोग काफी परसान थे सब को लग रहा था कि साथ मेरे साथ ऐसा हो रहा है जबकि ऐसा नहीं है यह Swam apps किसी का भी open नहीं हो रहा था और आज 20 फरवरी को यह apps अपडेट हुआ है इसकी server अपडेट हुई है और अब आप इसके कोई भी notifications को on करके देख सकते हैं और साथी साथ आप इसके test को भी attempt कर सकते हैं जैसे मेरे यहां किताब वारे icon पे आता हूँ यहां पर अब देख सकते हैं 501, 502, 503, 504 यह 4 course को मैंने अभी enroll किया वा है जो मुझे दिखाई दे रहा है दोस्तों अगर आपने enroll नहीं किया तो सबसे पहले आप 501 से लेकर के 504 तक enroll कर लें और साथी 505 का भी try करें discover में जाके जैसे मैं यहां पर test कर ले रहा हूँ कि 505 course आया है या नहीं और यहां पर 505 course so नहीं कर रहा है दोस्तों इसका मतलब 505 अभी नहीं आया है तो 504 तक आपको enroll कर लेना है और चलिए पहले यहां पर जब हम लोग click करते थे तो दिखाई देता था हमें यह सब blank दिखाई देता था कुछ भी नहीं आता था आप यहां पर week 1, 2, 3, 4 देख सकते हैं अभी 3 week में हम लोग जाते हैं और देखते हैं यहां पर दोस्तों कि आप के अंदर जो भी file था जो भी video थी वो सब open हो रहे हैं मैं आपको यह live करके दिखा रहा हूँ आज 20 फरवरी की है और यहां पर mcq4 unit भी है अगर test नहीं दिये हैं अभी तक तो यह सारे test दे सकते हैं इसकी date अभी है एक दो दिन और बचा है आप दो दिन में यह सारे test दे सकते हैं तो यह थी दोस्तों update swam की जो मैंने आपको बता दिया अगर आप अपना test देना चाहते हैं तो अभी अपने swam apps को open करें और आपका apps जो है वो अच्छे से काम करेगा उसके बावजूद भी अगर आपका apps काम नहीं करता है तो दोस्तों सबसे पहले आपको करना यह चाहिए कि अपने swam apps को update कर लेना चाहिए दूसरी बात कि अगर swam app update कर लिया है आपने तो सबसे पहले आपको करना है अगर आपका apps आपस आपन नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना है दोस्तों कि एक बार phone को restart कर लेना है phone restart कर लेने के बाद आपका open हो जाएगा उसके बाद भी अगर नहीं होता है तो आपको करना होगा कि अपने mobile को update करना होगा यानि आपके mobile में जो update आता है उसे update कर लेंगे तो आपका सारा problem sort out हो जाएगा हलाकि उतना करने का भूरत नहीं पड़ेगी आप बस internet fast रखें और अपने swam apps को update रखें बस यही दो काम करेंगे तो आपका swam apps open होगा और कभी अगर ऐसा होता है आपका open नहीं हो रहा तो आप हमें comment में जरूर बताना किसी भी वीडियो में किसार मेरे साथ ऐसा problem हो रहा फिर मैं आपको बताऊंगा हलाकि अभी जो वो है swam apps सभी के लिए ठीक हो गया है आप वहां से जाएं और अपने टेस्ट को अटेम्ट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले दोस्तों मिलते हैं आगे की वीडियों में धन्यवाद